हेलो गाइस, मैं हूं आपका मेंटोर अर्जुन दुआ। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे class 9th NCERT math का 15 चैप्टर। 15 चैप्टर है हमारा probability. तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन करवाऊंगा, उसके बाद आपको इसके एग्जाम्पल्स करवाऊंगा। तो सबसे पहले देखिए, इसके इंट्रोडक्शन में मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर probability का मतलब क्या है, यहाँ पर संभावना, यानी कि जैसे कि हम डेली लाइफ में भी इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि मान लीजिए सबसे आसान example लेते हैं, मान लीजिए हम कॉइन टॉस करते हैं तो हम कहते हैं कि इसमें हेड आएगा या फिर टेल आएगा। तो यहाँ पर हम क्या कहते हैं, ये इनमें से कोई चीज़ है पॉसिबल है, यानी कि इनकी संभावना है हेड आने की वन बाई टू, यानी कि हाफ। हमने क्या किया, जो हमें चाहिए, जैसे कि हेड चाहिए तो हमने लिखा उसको वन, यानी कि एक सिक्के पे, एक कॉइन पे एक बार हेड आता है, एक बार टेल आता है। तो हमने इसको एक बार उछाला तो हेड आने की probability क्या होगी, वन, और टोटल जो आउटकम होगा, यानी कि कितनी बार जो है कितनी चीज़ों में से आ रहा है, वो दो चीज़ों में से आ रहा है, इसलिए हम कहेंगे इसको वन बाई टू। तो देखिए इस तरह से हम इसकी probability फाइंड करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं, आपको पता लग जाएगा कि इसमें हम probability फाइंड करेंगे। जैसे कि प्रोबेबली हो गया, डाउट हो गया, मोस्ट प्रोबेबली, चांसेस, 50-50, हम जैसे ये वर्ड्स यूज़ करते हैं इनमें probability का यूज़ होता है। देखिए अब सबसे पहले मैं आपको इसके एग्जाम्पल्स करवा रहा हूँ। तो यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ भी हैं, अगर आपने example अच्छे से समझ लिए तो आप एक्टिविटी भी आसानी से कर लेंगे। तो सबसे पहले हम example करेंगे। तो example स्टार्ट करने से पहले आपको इसका फॉर्मूला मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ आपको। probability फाइंड करने के लिए हमारे पास ये फॉर्मूला रहेगा, देखिए, यानी कि probability ऑफ इवेंट। यहाँ पे जो ई है, ये वाला ई, ये क्या है, इवेंट को शो कर रहा है, यानी कि हम जो इसका भी निकालेंगे, जैसे कि हेड निकाल रहे हैं तो यहाँ पे इवेंट क्या रहेगा हमारे पास, हेड रहेगा। इस तरह से हम इसको फाइंड करेंगे। तो नम, ऊपर क्या लिखेंगे हम, number of trials in which the event happened और अपॉन में the total number of trials, ये हमारा फॉर्मूला रहेगा। और इसको हम दूसरे तरीके से भी याद कर सकते हैं। ऊपर हम यहाँ क्या लिखेंगे, हम लिख सकते हैं number of favourable outcome upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम। इस तरह हम इसको याद कर सकते हैं। और आपको ये भी बता देता हूँ मैं एक बार कि probability जब हम फाइंड करेंगे वो कभी भी वन से बड़ी नहीं आएगी। जब भी वो निकालेंगे हम probability फाइंड करेंगे वो ज़ीरो से वन के बीच में आएगी, यानी कि ज़ीरो भी हो सकती है और वन भी हो सकती है, इनके बीच में भी रहेगी। जैसे कि अभी हमने हेड फाइंड किया था, हेड की probability जब कॉइन टॉस किया था तो वन बाई टू थी, तो वन बाई टू का मतलब क्या होता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव होता है, तो वो वन और ज़ीरो के बीच में ही है, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इसका जो है हमेशा ज़ीरो और वन के बीच में ही रहेगी। जब हम probability का सम फाइंड करेंगे तब वो वन के इक्वल हो सकती है। तो हम सबसे पहले इसका example स्टार्ट करते हैं। Example number one, a coin is tossed thousand times with the following frequencies head 455 and tail 545। तो देखिए यहाँ पर क्या है, हमने एक कॉइन टॉस किया है कितनी टाइम्स, 1000 टाइम। जैसे कि मैंने अभी आपको example बताया था कि हमने वन टाइम टॉस किया, तो यहाँ पे हमने 1000 टाइम टॉस किया है इस तरह से। और उसकी फ्रीक्वेंसीज यानी कि इसमें जो है हेड कितनी बार आया है, 455 बार आया है, और टेल आया है हमारे पास 545 बार। तो अब हम यहाँ पे क्या फाइंड कर रहे हैं, हमें यहाँ पे compute the probability for each event. तो यहाँ पे हमें हर एक इवेंट की क्या फाइंड करनी है, probability फाइंड करनी है। तो वो हम किस तरह से करेंगे, सबसे पहले इवेंट हमारे पास क्या है, हेड। मैंने बताया था इवेंट क्या रहेगा, जो हमारे पास गिवन होंगे, जैसे कि ये हेड और ये टेल, ये हमारे पास दो इवेंट हैं। तो सबसे पहले हम हेड की probability फाइंड करते हैं। तो probability फाइंड करने के लिए सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे, the probability of ई। जो ई है वो क्या रहेगा, इवेंट रहेगा जो इसके हम फाइंड कर रहे हैं। जैसे कि अभी यहाँ पे सबसे पहले हम हेड फाइंड कर रहे हैं, तो फॉर्मूला भी उसी के अकॉर्डिंग रहेगा, नंबर ऑफ हेड्स अपॉन में टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम। यहाँ पे जो हमारे फेवरेबल में होंगे, फेवर में होंगे, यानी कि हेड हमारे फेवर में है इस टाइम पे, और यहाँ पर नीचे क्या लिखेंगे हम, टोटल नंबर, यानी कि हमने कितनी बार उसको टॉस किया है। तो यहाँ पे probability ऑफ इवेंट यानी कि ई हमने किया, तो हेड हमारा कितनी बार आया था, 455 बार आया था, और नीचे हम क्या लिखेंगे, 1000 लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायल्स आया, टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स। तो इसको हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, 0.455। तो इस तरह से ये देखिए हमारी वैल्यू आ गई है। और मैंने अभी आपको बताया था कि probability 1 से हमेशा छोटी रहेगी, तो ये देखिए 1 से छोटी है, 0.4 है। तो इस तरह अभी हम दूसरा भी फाइंड करेंगे। अभी हमने यहाँ पे हेड फाइंड किया है, अब यहाँ पे हम टेल भी फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे टेल किस तरह फाइंड करेंगे, the probability of the event getting a tail. तो यहाँ पे टेल आने की कितनी probability है, हमें गिवन है नंबर कितने हैं, 545। तो हमने यहाँ पे लिखा 545 अपॉन में क्या लिखेंगे, number of trials. Total number कितने थे, 1000 थे, तो हमने यहाँ पे अपॉन में 1000 लिखा है। तो हमने कैसे किया, सबसे पहले नंबर ऑफ हमने टेल लिखा, अपॉन में लिखा number of, total number of trials. तो इनको अब हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, 0.545। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर मैंने प्रो पहले लिया था पी ई, यहाँ पे जो ई था वो इवेंट था, अब यहाँ पे मैंने एफ ले लिया, तो आप इसको ई वन भी ले सकते हैं, चाहे आप एफ ले लीजिए चाहे आप ई वन ले लीजिए, दोनों ही सेम हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया था कि इनका सम कितना रहेगा, 1 रहेगा, 1 से बड़ा नहीं हो सकता इनका सम। तो देखिए एक बार इनको ऐड करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। P E plus P F को अगर आप ऐड करें, यानी 0.455 को अगर आप ऐड करें, zero point four, sorry, zero point five four five में ऐड करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या रहेगा, 1 रहेगा। वो हमेशा 1 के इक्वल ही रहेगा, 1 से बड़ा नहीं हो सकता।
तो इस तरह देखिए example नंबर टू है हमारे पास, coins are tossed simultaneously 500 times and we get two heads 105 times, one head 275 time, no head 120 times। तो हमने क्या किया, हमने लगातार 500 टाइम्स जो है कॉइन को, टू कॉइन्स को टॉस किया है, जिसमें हमारे पास दो हेड आए हैं, यानी कि टू हेड अगर हमारे पास आए हैं 105 टाइम्स। इस तरह वन हेड हमारे पास आया 275 टाइम्स, एक भी हेड नहीं आने का मतलब यहाँ पर टेल्स आया होगा 120 टाइम्स। तो इस तरह से हमें ये देखिए इन, इनकी जो है हमें फ्रीक्वेंसीज गिवन है। अब यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, find the probability of occurrence of each of these event. तो यहाँ पे हमें हर एक इवेंट की probability फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम टू हेड्स की probability फाइंड करते हैं। तो टू हेड्स की probability फाइंड करने के लिए हम इसको इवेंट क्या ले लें, ई वन ले लें, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था ई वन ई टू, इस तरह से हम इसको ले सकते हैं, या फिर ई एफ जी इस तरह भी हम ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ई वन लेके दिखा रहा हूँ आपको। तो टू हेड आने की probability क्या होगी, टू हेड हमारे पास कितनी बार आया है, 105 टाइम्स आया है। तो ऊपर क्या आएगा, नंबर ऑफ ट्रायल्स 105 आ गया, यानी कि नंबर ऑफ टू हेड्स हमारे पास 105 बार आया है। टोटल नंबर कितने थे, टोटल टाइम हमने कितनी बार टॉस किया है उसको, 500 टाइम टॉस किया, तो अपॉन में 500 आ गया। तो इसको हम डिवाइड कर देंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी 0.21। तो इस तरह से हमने इसकी probability फाइंड कर ली है। अब हमें सेकंड की फाइंड करनी है, यानी कि वन हेड, एक बार हेड आया होगा तो उसमें कितनी probability बन जाएगी उसकी, 275 अपॉन 500, यानी कि 275 कैसा आया हमारे पास। ऊपर हम क्या लिखेंगे, वन हेड हमारे पास कितनी बार आया, यानी कि number of one head, number of one head तो 275 था, ये हमारे पास गिवन था। अब हमें नीचे क्या लिखना था, नीचे हमें टोटल नंबर लिखना है। टोटल नंबर हमारे पास 500 है, तो हमने अपॉन में 500 लिखा। तो अब क्या करेंगे, 0.55 हमारे पास डिवाइड करने पर आ जाएगा। इसी तरह अब ई थ्री भी हम फाइंड करेंगे, यानी कि no head, number of no head, यानी कि इसमें एक बार भी हेड नहीं आया, तो उसमें टेल आया होगा हमारे पास। तो यहाँ पे वो टाइम्स कितने हैं, 120 टाइम्स है, तो हमने ऊपर लिखा 120 और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल नंबर। टोटल नंबर हमारे पास है 500, तो हमने नीचे 500 लिख दिया। तो हमारे पास वैल्यू क्या आ गई, 0.24। तो देखिए इस तरह से हमने इनकी probability फाइंड करी है। अब अब मैंने अभी आपको बताया था इनका सम कितना रहेगा, हमेशा 1 के इक्वल रहेगा। तो आप इन तीनों को प्लस कीजिए तो आपका सोल्यूशन इसके 1 के इक्वल ही रहेगा। तो देखिए इस तरह से 1 के इक्वल रहेगा। अब मैं आपको थर्ड example करवा रहा हूँ, तो ध्यान से समझिए। example थर्ड है हमारे पास, a die is thrown 1000 time with the frequencies for the outcomes 1 2 3 4 5 and 6 as given the following table. तो देखिए अब क्या करेंगे हम, तो सबसे पहले देखिए ये जो डाई है, डाइस यानी कि हमने एक गीटा होता है, जैसे लूडो में हम गीटा होता है हमारे पास, उसको हमने थ्रो किया वन थाउजेंड टाइम, तो उसमें हमारे पास probability कितनी रहेंगी, कितने चांसेस है एक, एक, एक नंबर आने के। तो देखिए अगर एक डाई को अगर एक बार फेंकेंगे तो उसमें एक बार ही वन आएगा, यानी कि वन अपॉन सिक्स। तो इस उसमें डाई में नंबर होते हैं हमारे पास वन टू सिक्स होते हैं। तो यहाँ पे हमें फ्रीक्वेंसीज गिवन है, यानी कि अगर हमने एक हज़ार बार यानी कि वन थाउजेंड टाइम एक डाई को थ्रो किया है तो उसमें वन हमारे पास वन सेवेंटी नाइन बार आया है। इसी तरह टू जो है, टू कितनी बार आया है, वन फिफ्टी टाइम्स आया। थ्री कितनी बार आया, वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन बार आया है। इस तरह फोर हमारे पास one four five, one seventy five times आया, सिक्स वन नाइन्टी टाइम्स आया। तो देखिए इस तरह से ये हमारे पास वैल्यूज आई हैं, यानी कि जब हमने एक वन थाउजेंड टाइम्स एक डाई को थ्रो किया तो उसमें हमारे पास वन जो है, वन नंबर डाइस पे होता है ना वन नंबर, वो हमारे पास वन सेवेंटी नाइन बार आया है इस तरह से। तो अब इसकी हमें क्या फाइंड करनी है, find the probability of getting each outcome. तो हमें यहाँ पर हर एक की क्या बतानी है, probability फाइंड करके बतानी है कितनी होगी। तो देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था किस तरह फाइंड करना है। सबसे पहले क्या लिखेंगे, पी ई वन, यानी कि probability ऑफ इवेंट वन, यानी कि जो हमारे पास इवेंट वन क्या रहेगा, वन नंबर पे जो हमारे पास हम उसको ले रहे हैं, यानी कि उसमें वन कितनी बार आया है, वन सेवेंटी नाइन टाइम्स आया है। तो सबसे पहले ऊपर क्या लिखेंगे, favourable number of favourable outcomes लिख सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे वन कितनी बार आया है, वन हमारे पास फ्रीक्वेंसीज ऑफ वन, तो हम इस तरह भी लिख सकते हैं इसको। और अपॉन में क्या लिखेंगे, टोटल नंबर लिखेंगे, टोटल नंबर वन थाउजेंड टाइम है, और वन कितनी बार आया हमारे पास, वन सेवेंटी नाइन बार आया। देखिए यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया था वन सेवेंटी नाइन बार, यानी कि वन सेवेंटी नाइन टाइम्स आया, तो हमने वन सेवेंटी नाइन ऊपर लिखा और वन थाउजेंड नीचे लिखा। तो इस तरह से हमारे पास बन गया। अब इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट वन सेवन नाइन। तो ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई है। अब हम क्या करेंगे, इसी तरह से इसकी सेकंड probability भी फाइंड करेंगे, यानी कि इवेंट टू भी हम फाइंड करेंगे। तो इवेंट टू में नंबर टू लेंगे, नंबर टू हमारे पास वन फिफ्टी टाइम्स आया था, देखिए यहाँ पर वन फिफ्टी टाइम्स आया था। अब हम क्या लिखेंगे, ऊपर वन फिफ्टी लिखेंगे और नीचे टोटल नंबर लिखेंगे। टोटल नंबर थे हमारे पास वन थाउजेंड, तो हमने नीचे वन थाउजेंड लिखा। अब इसको सिंपली डिवाइड कर देंगे तो अब हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। इसी तरह से हम सेकंड नंबर को भी डिवाइड करेंगे, यानी कि हमने दो इवेंट फाइंड कर ली। अब थर्ड इवेंट की बारी, यानी कि उसमें नंबर थ्री आएगा। तो थ्री को थ्री कितनी बार आया था हमारे पास, देखिए यहाँ पर वन फिफ्टी सेवन टाइम्स आया था। तो यहाँ पर ऊपर आएगा वन फिफ्टी सेवन, अपॉन में आएगा वन थाउजेंड। तो हमने ऊपर लिखा वन फिफ्टी सेवन, यानी कि हमारे फेवरेबल आउटकम्स कितने थे, यानी कि थ्री उसमें कितनी बार आया हमारे पास वन फिफ्टी सेवन बार आया। और अपॉन में क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे कि कितनी बार हमने इसको थ्रो किया, यानी कि टोटल नंबर लिखेंगे, यानी कि वन थाउजेंड। तो इसको अब सिंपली डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी डेसिमल में 0.157। इसी तरह से हम 4 को भी फाइंड करेंगे, यानी कि पी ई फोर। इवेंट 4 क्या होगा, 4 नंबर का होगा। 4 नंबर हमारे पास कितनी बार आया था, 149 टाइम्स आया था। तो ऊपर क्या लिखेंगे, 149 टाइम्स और अपॉन में 1000। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 0.149। अब हम क्या करेंगे, इवेंट 5 भी फाइंड करेंगे। तो इवेंट 5 हम किस तरह से फाइंड करेंगे, तो इवेंट 5 में हमारे पास है, देखिए कितनी बार आया इवेंट 5 में, 5 हमारे पास 175 टाइम्स आया। तो हमने यहाँ पर लिखा सबसे पहले 175 अपॉन में क्या लिखेंगे, 1000 लिखेंगे, क्योंकि टोटल नंबर है हमारे पास ये 1000। तो हमने इसको इस तरह से लिखा, तो इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास 0.175 आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इवेंट 6 भी फाइंड करेंगे। तो 6 हमारे पास कितनी बार आया था, 190 टाइम्स आया था, यानी कि 190 ऊपर लिखेंगे और 1000 नीचे लिखेंगे। तो इस तरह से इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या किया था, सबसे पहले इवेंट ई वन फाइंड करने के लिए हमने पहले जो नंबर हमारे पास गिवन था 179 उसको लिखा, फिर 1000 से डिवाइड किया। इस तरह से हमने सेकंड नंबर को भी करना है, 150 गिवन था हमारे पास, हमने 1000 से डिवाइड किया तो हमारे पास ये देखिए ये वैल्यूज़ आ गई हैं। अब इनको आप सिंपल अगर ऐड करेंगे तो वो हमेशा 1 के इक्वल ही रहेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था हमारी probability 0 और 1 के बीच में रहेगी और इनका सम जो है वो 1 के इक्वल रहेगा। और हम इवेंट को किस तरह लिख सकते हैं, E one, E two, E three, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। अब हमारे पास example नंबर है 4। देखिए इसको किस तरह से करेंगे। On one page of a telephone directory there were 200 telephone numbers, the frequency distribution of their unit place digit. देखिए जिस तरह से हमारे पास ये example गिवन है, for example in the number 258 28573, जो इसमें यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट का मतलब यूनिट प्लेस का मतलब क्या होगा, जो यूनिट नंबर यानी कि फर्स्ट नंबर होगा 3। तो इस तरह से ये हमारा यूनिट नंबर होगा। तो इसको ध्यान से समझिए, यूनिट नंबर, यूनिट प्लेस, इस तरह से हम जिसको बोलते हैं वो हमारे पास 3 है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास डिजिट क्या गिवन है, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो फ़ोन नंबर में इसके अलावा कोई और नंबर नहीं होता। तो इसमें देखिए यूनिट जो डिजिट थी वो उसमें जो 0 है वो 22 टाइम्स आया है। इस तरह जो 1 है वो 26 टाइम्स आया है, 2 22 टाइम्स आया, 3 भी 22 टाइम्स आया, 4 हमारे पास 20 टाइम्स आया। यानी कि एक डायरेक्ट जो पेज है उस पर 200 जो नंबर थे उसमें जो लास्ट में 0 होता है वो 22 बार है, 1 जो है 26 है। इस तरह से हमारे पास ये नंबर आ गए हैं, ये फ्रीक्वेंसीज हमें गिवन है। अब हमें फ-, करना क्या है, देखिए without looking at the page the pencil is placed on one of these number, that is the number is chosen at random. What is the probability that The digit in its place is six. तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमारे इन्फॉर्मेशन क्या गिवन है, हमें जो है विदाउट लुकिंग, हमें बिना देखे जो है पेज, उस पेज पे हमें पेंसिल चलानी। जैसे देखिए मान लीजिए यहाँ पे कुछ नंबर थे इस तरह से, तो हमने पेंसिल को इस तरह चलाते चलाते से रोक लिया, तो ये देखिए यहाँ पे जैसे टू आ गया, तो यहाँ पे हमें बताना है कि सिक्स जो है कितनी बार आएगा। तो हमें रैंडम, रैंडम का मतलब बीच में से ही चूज़ करना है, वो लाइन वाइज नहीं लिखे होंगे, लाइन टू लाइन नहीं लिखे होंगे। जैसे जीरो वन टू इस तरह दिखा रखा है आपको, इस तरह वो नहीं लिखे होंगे, बीच बीच में से नंबर लिखे हुए हैं, हमें उनमें से कोई भी नंबर सेलेक्ट करना है और हमें ये चेक करना है कि उसमें से सिक्स कितनी बार आ सकता है। तो देखिए सिक्स जो है हमारे पास कितनी टाइम्स गिवन है, हमें सिक्स जो है फोर्टीन टाइम्स गिवन है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे है, सबसे पहले फ्रीक्वेंसीज ऑफ सिक्स, तो सिक्स की फ्रीक्वेंसी क्या है वो लिखेंगे और नीचे टोटल नंबर लिखेंगे। तो टोटल नंबर हम इस तरह से लिख देंगे। तो टोटल नंबर हमारे पास टू हंड्रेड है, जो है फोर्टीन टाइम्स गिवन है। तो हमने क्या लिखा, ऊपर फोर्टीन लिख दिया, नीचे टू हंड्रेड लिख दिया। तो इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो इस तरह से हमने इसको फाइंड किया। तो देखिए एक बार मैं आपको दोबारा बताता हूँ कि हमने किस तरह से किया। सबसे पहले हमारे पास जो है कुछ नंबर्स गिवन थे, फ़ोन, फ़ोन नंबर गिवन थे, उनकी जो है यूनिट डिजिट हमारे पास गिवन थे। देखिए कुछ इस तरह से जीरो जो है ट्वेंटी टू टाइम्स था। इसी तरह से ये सारे नंबर्स हमारे पास गिवन थे। तो हमने क्या किया, हमें यहाँ पे कहा गया था कि हमें सिक्स जो है यूनिट प्लेस बतानी है कि कितनी बार आएगा। तो हमने अपने हमारे टेबल में चेक किया कि सिक्स हमारे पास कितने टाइम्स था, फोर्टीन टाइम्स था। तो ऊपर हम लिखते हैं नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, यानी कि हमारे फेवर में कितने आउटकम्स हैं। तो हमने फोर्टीन ऊपर लिखा और टोटल नंबर कितने हैं वो टू हंड्रेड है, उसको हमने नीचे लिखा। तो हम इसको सिंपली डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये नंबर आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम example नंबर फाइव करते हैं। तो देखिए example नंबर फाइव में हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, the record of a weather station shows that out of the past two fifty consecutive days its weather forecast were correct one seventy five times. तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हमें जो है वेदर स्टेशन है उसमें जो है पिछले दो सौ पचास दिनों का जो है वेदर देख के हमें यहाँ पे फोरकास्ट किया गया है, यानी कि उसका जो फोरकास्ट करने का है करेक्ट, उसमें जो करेक्ट आंसर आएंगे उसके वन सेवेंटी फाइव टाइम्स है, यानी कि वो वन सेवेंटी फाइव टाइम्स तो सही रहा, बाकी टाइम्स जो है वो गलत रहा। तो यहाँ पर हमें probability देखिए किसकी फाइंड करनी है, what is the probability that on a given day is was correct. तो यहाँ पे हमें करेक्ट डेज की बतानी है कि कितनी हमारे पास probability रहेगी। तो करेक्ट कितनी बार आया है हमारे पास, करेक्ट टाइम्स हमारे पास है वन सेवेंटी फाइव। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे probability हमें किसकी फाइंड करनी है, ये इसको हम इवेंट वन भी दे सकते हैं और इस तरह भी लिख सकते हैं, probability the forecast was correct on a given day. तो इस तरह हम भी लिख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जितनी बार हमारे पास गिवन है कि वो करेक्ट है वो लिखेंगे। तो करेक्ट कितनी बार है, वन सेवेंटी फाइव टाइम्स है करेक्ट, तो हमने ऊपर लिख दिया वन सेवेंटी फाइव और नीचे गिवन कितना रहेगा टू फिफ्टी, क्योंकि हमारे पास टू फिफ्टी डेज ही गिवन थे। तो हमने टोटल डेज लिख दिए यहाँ पर, रिकॉर्ड कितना था टू फिफ्टी डेज के लिए था, तो वन सेवेंटी फाइव अपॉन टू फिफ्टी। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। अब इसको क्या करना है, डिवाइड करना है।
तो इसको सिंपली अब क्या कर लीजिए, डिवाइड कर लीजिए, आपका सोल्यूशन आ जाएगा 0.7। अब सेकंड देखिए, सेकंड पार्ट हमारे पास क्या गिवन है, what is the probability that it was not correct on a given day. तो इसमें अब जो है करेक्ट नहीं कितने हैं, यानी कि गलत कितने हैं, इनकरेक्ट कितने होंगे। अब वो कैसे फाइंड करेंगे, क्योंकि हमें करेक्ट की ही इंफॉर्मेशन गिवन थी, यहाँ पर सिर्फ हमें करेक्ट ही गिवन था कि करेक्ट हमारे पास 175 टाइम्स है और टोटल हमारे पास गिवन है 250, टोटल गिवन है हमारे पास 250। तो अब क्या करेंगे इनकरेक्ट के लिए, 250 में से इसको माइनस कर देंगे। मान लीजिए हमारे पास 5 कोई सम थे, उसमें से 2 सही हैं, तो गलत कितने होंगे, 3 ही होंगे। तो इस तरह हमने इसको फाइंड करना है। 250 में से 175 अगर माइनस कर देंगे तो वो इनकरेक्ट आ जाएंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पर लिखा, देखिए इस तरह से 250 माइनस 175 इक्वल टू 75। तो ये हमारे पास not correct या फिर कह सकते हैं कि इनकरेक्ट आ गए हमारे पास। तो ये हमारे पास इनकरेक्ट आ गए। अब हमें बताना है कि इसमें से इसकी probability क्या होगी। तो 75 को हम ऊपर लिखेंगे, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स हमारे पास 75 है और अपॉन में 250 यानी कि टोटल नंबर, यानी कि टोटल डेज। तो हमने इसको इस तरह लिख दिया, इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 0.3। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था इनका सम कितना रहेगा, आपको ये ध्यान रखना है, इनका सम 1 के इक्वल रहेगा हमेशा। तो इसका सम देखिए इस तरह से 1 के इक्वल रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट example है हमारे पास number six, a tyre manufacturing company kept a record of a of the distance covered before a tyre needed to be replaced. The table show the result of 1000 cases. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है टायर की, तो वहाँ पे जो है उसको कुछ रिप्लेस करने के टाइम से देखिए किस तरह से गिवन है कि टायर को हम कब कब रिप्लेस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्टेंस देखिए लेस देन 4000 यानी कि 4000 किलोमीटर होने से पहले ही हमने इसको चेंज कर दिया, यानी कि 20 टाइम्स हमने ऐसा किया। फिर हमने क्या किया, 4000 टू 9000 यानी कि 4000 से 9000 के बीच में जो है हमने इसको कभी कितनी बार रिप्लेस किया, 210 यानी कि 210 टाइम्स हमने इसको रिप्लेस किया। इस तरह से 9001 टू 14000 यानी कि 9001 से लेके 14000 किलोमीटर तक हमने इसको कब चेंज किया, 325 टाइम्स इसको चेंज किया। इसी तरह से देखिए मोर देन 14,000 यानी कि चा-, 14,000 से ज़्यादा हमने कितनी बार चेंज किया है, 14,000 किलोमीटर चलने पर हमने इसको 445 टाइम्स हमने चेंज किया। अब देखिए हमें करना क्या है, if you buy a tyre of this company what is the probability that, तो अगर हम इस कंपनी के क्या करते हैं टायर खरीदते हैं तो हम इसकी probability फाइंड कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या होगी इसकी probability, it will need to be replaced before it has covered 4000 kilometre. तो 4000 से पहले ही हमने इसको रिप्लेस करना है। तो कितने फ्रिक्वेंसीज गिवन है हमारे पास, 20। तो अब क्या करना है, सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स यानी कि हमारे पास ट्रायल्स कितनी बार है, यानी कि टोटल नंबर कितने हैं 1000। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था यहाँ पर हमारे पास 1000 केस रहेंगे, तो टोटल नंबर हमारे पास हमेशा 1000 रहेंगे इस केस में।
और हमने हमारे पास फ्रिक्वेंसी क्या है, 20 टाइम्स की है। हमने 4000 किलोमीटर से पहले ही इसको रिप्लेस कर लिया। तो क्या रहेगी हमारे पास probability, 20 अपॉन 1000। जैसे कि मैंने आपको बताया है ऊपर क्या लिखना है, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम। तो नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने हैं हमारे पास, 20 है, और अपॉन में टोटल नंबर, टोटल नंबर हमारे पास 1000 है। अब इसको सिंपली डिवाइड कर देना है, आपके पास सोल्यूशन आपके सामने हो जाएगा 0.02। तो ये हमारी इसकी probability थी। अब सेकंड पार्ट देखिए क्या है, it will last more than 9000। तो यहाँ पे क्या बताया है, मोर देन 9000। तो देखिए मोर देन 9000 हम किस तरह से करेंगे, तो मोर देन 9000 हमारे पास ये है, यानी कि 325 प्लस क्या कर देंगे, 445 को भी ऐड कर देंगे, यानी कि 9000 से हमने ज़्यादा जो है चलाकर उसको रिप्लेस किया। तो ये दोनों हमारे पास केस आ गए। अगर हमें बताया जाता कि इसको 14000 से कम क्वेश्चन में आ जाता, 14000 से कम लेना है, तो हम इसको लेते खाली, यानी कि 325 को लेते। लेकिन इसमें कहा गया हमें लास्ट मोर देन 9000, यानी कि 9000 से ज़्यादा। तो 9000 से ज़्यादा तो हमारे पास ये दो केस बन रहे हैं, 325 और 445। अब हम कौन सा केस लेंगे, हम क्या करेंगे, इन दोनों को ही ऐड कर कर ले लेंगे। तो हमने इन दोनों को ही ऐड कर दिया इस तरह से। देखिए 325 प्लस 445 को अगर ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 770 आ जाएगा। अब इसकी probability फाइंड करनी है, तो probability फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने हैं, 770, तो उसको हम ऊपर लिखेंगे और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल नंबर। टोटल नंबर हमारे पास है 1000, तो हमने यहाँ पर 1000 लिख दिया। अब इसको क्या करेंगे, सिंपली डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करने पर हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, 0.77। अब देखिए लास्ट केस हमारे पास क्या है, it will needed to replace after it has covered somewhere between 4000 kilometre and 14000 kilometre, यानी कि अब 4000 से ज़्यादा और 14000 से कम का हम इसको ले लेंगे, यानी कि किन दो केस को लेंगे अब हम, 4000 से ज़्यादा और 14000 से कम। तो देखिए 4000 से ज़्यादा तो हमारे पास ये केस है 4000, और नेक्स्ट हमें बताया गया 14000 से कम, तो 14000 से कम तो 9001 भी आ जाएगा, यानी कि ये दो केस आ जाएंगे हमारे पास। तो ये दो केस आ गए हमारे पास, यानी कि 210 प्लस 325, इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, फिर इसकी probability फाइंड कर देंगे। तो दोनों को ऐड करने पर हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, 535। तो दोनों को ऐड करने पर हमारे पास ये रिजल्ट आया। अब क्या करना है, इसकी probability फाइंड करने के लिए इसको किससे डिवाइड करेंगे, टोटल नंबर से। टोटल नंबर यानी कि टोटल केस कितने थे हमारे पास, 1000 थे। तो हमने क्या किया, 535 अपॉन 1000 कर दिया। तो इस तरह से हमने इसको किया। अब क्या करना है, इसको सिंपली डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने पर हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, 0.535। तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया है। तो देखिए कितनी आसानी से ये एग्जाम्पल्स हो गए। अब हमारे पास example नंबर 7 है, percentage of marks obtained by a student in monthly unit test are given below. देखिए यहाँ पर जो है हमें यहाँ पर परसेंटेज गिवन है, यहाँ पे यूनिट टेस्ट हुए हैं बच्चों के, स्टूडेंट्स के मंथली, तो यहाँ पे 5 टेस्ट हुए, तो उनके अकॉर्डिंग इनकी परसेंटेज भी हमारे पास गिवन है। तो देखिए अब यहाँ पर हमें बताना है based on this data find the probability that the student get more than 70 marks in a unit test. तो यहाँ पर देखिए 70 मार्क्स 70% से ज़्यादा कितने बच्चों के कितने टेस्ट में आए हैं। तो देखिए 70 प्लस किस किस के हैं, सेकंड टेस्ट में भी हैं, थर्ड टेस्ट में भी हुए हैं और लास्ट टेस्ट में यानी कि फिफ्थ टेस्ट में भी हमारे पास 70 प्लस हुए हैं। तो इन तीनों को क्या करना है, इन तीनों की ही probability यहाँ पर हम फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन टेस्ट में आए हैं, 1 2 3। तो अब क्या करेंगे, टोटल टेस्ट हमारे पास कितने हो गए हैं, 3, यानी कि 3 में हमारे पास क्या ज़्यादा नंबर आए हैं और टोटल टेस्ट हुए थे हमारे पास 5। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टोटल टेस्ट हमारे पास टोटल नंबर कितने आएंगे, 5 आएंगे। टोटल टेस्ट 5 हुए थे तो यहाँ पर टोटल नंबर भी 5 होंगे। अब परसेंटेज यानी कि स्कोर कितना हुआ हमारे पास, 70 प्लस 3 टेस्ट में हुआ, तो उसको हम यहाँ पे 3 नंबर लिख देंगे। तो इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, यानी कि 3 से डिवाइड, 3 को डिवाइड कर दिया हमने 5 से, तो हमारे पास वैल्यू आ गई 0.6। तो इसी तरह से देखिए नेक्स्ट example है हमारे पास, example number 8, an insurance company selected 2000 drivers at random, that is without any preference of one driver over another in a particular city to find a relation between age and accidents. The data obtained are given in the following table. तो देखिए सबसे पहले हमारे पास क्या है, एक इंश्योरेंस कंपनी है, उसने सेलेक्ट किए 2000 ड्राइवर्स, यानी कि उसने 2000 ड्राइवर को सिलेक्ट किया रैंडमली, यानी कि उसने बिना किसी प्रेफरेंस के कि उसने सिलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पे जो है हमें रिलेशन गिवन है, रिलेशन फाइंड करना है किसका, एज और एक्सीडेंट का। तो देखिए यहाँ पर किस तरह से हमारे पास इसका टेबल गिवन है, तो उसको समझिए, उसके बाद हम इसकी probability भी फाइंड करेंगे जो हमारे पास गिवन होगी। तो देखिए सबसे पहले एज गिवन है हमारे पास 18 टू 29, यानी कि 18 साल से उनत-, ट्वेंटी नाइन, उनतीस साल के बीच में जो एक्सीडेंट हुए हैं वो कितने हैं। अगर एक बार भी एक्सीडेंट ना देखे तो वो कितने हैं, 440। अगर एक बार एक्सीडेंट हुआ ऐसे पर्सन्स कितने हैं, 160 हैं। इस तरह अगर दो एक्सीडेंट हुए तो हमारे पास वो जो है पर्सन्स कितने हैं, ड्राइवर कितने हैं, 110 हैं। इस तरह 3 एक्सीडेंट हुए तो वो कितने हैं, 61 हैं। अगर 3 से ज़्यादा यानी कि 3 ओवर 3 हुए हैं तो वो कितने हैं, 35 हैं। तो यानी कि 18 साल से 29 साल के बीच में जो ड्राइवर्स हैं उनमें अगर एक भी एक्सीडेंट ना देखे, यानी कि एकदम सेफली उन्होंने ड्राइव किया तो उनके वो हैं 440। अगर एक बार एक्सीडेंट हुआ है वो है 160। अगर दो बार एक्सीडेंट हुआ है वो है 110। इस तरह तीन बार एक्सीडेंट हुआ है तो वो है 61। इस तरह 3 से ज़्यादा हुए तो वो है 35। इस तरह देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्या गिवन है, एज, एज 30 टू 50, यानी कि 30 साल से 50 साल के बीच में जो ड्राइवर्स हैं उनके एक्सीडेंट के बारे में बात की गई है। अगर एक भी एक्सीडेंट ना देखे, यानी कि उन्हें एकदम सेफली ड्राइव किया है, वो है 505। इस तरह अगर एक बार एक्सीडेंट हुआ है वो है हमारे पास 125। अगर दो बार एक्सीडेंट हुआ है तो वो है 60। थ्री बार एक्सीडेंट हुआ है वो है 22 टाइम्स। अगर ओवर थ्री यानी कि तीन से ज़्यादा एक्सीडेंट हुए हैं वो हैं 18 ड्राइवर्स। इस तरह यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट गिवन है अबव 50, यानी कि 50 से ज़्यादा वाले कितने हैं, अगर एक भी एक्सीडेंट ना देखे 360। अगर एक एक्सीडेंट हुआ है वो है 45। अगर दो बार एक्सीडेंट हुआ है वो है 35 ड्राइवर। अगर तीन बार एक्सीडेंट हुआ है एक ही ड्राइवर से, अगर तीन बार एक्सीडेंट हुआ है वो है 15। अगर एक ही ड्राइवर से तीन से ज़्यादा बार एक्सीडेंट हुआ है वो है नो ड्राइवर। तो अब हमें यहाँ पर देखिए फाइंड क्या करना है, find the probability of the following events for a driver chosen at randomly from the city. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एज गिवन है बीइंग 18 टू 29, यानी कि 18 साल से 29 साल की एज में जो हमारे पास गिवन है exactly 3 accident in 1 year. तो यहाँ पर देखिए 18 साल से 29 साल की एज पहले है, ये 18 से 29 देखिए इनमें कहाँ पर लिखा है, ये देखिए ये रहा हमारे पास। अब हमें बताना है कि एग्जैक्टली 3 ही हुए हैं, ना 3 से कम ना 3 से ज़्यादा एक्सीडेंट। तो 3 से ना कम ना ज़्यादा वो कितने हैं, 61 हैं। तो अब हमारे पास क्या रिजल्ट आ गया, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने हो जाएंगे, हमें फाइंड करना है एग्जैक्टली 3, तो यानी कि 3 के कितनी बार एक्सीडेंट हुआ है, 61 ड्राइवर्स हैं जिन्होंने एग्जैक्टली 3 टाइम्स जो है एक्सीडेंट किया है। और टोटल पर्सन, टोटल ड्राइवर्स कितने थे, 2000 थे। अब हम क्या करेंगे, 61 अपॉन 2000 लिख देंगे तो हमारे पास इसकी probability आ जाएगी। तो देखिए हमने probability किस तरह लिखनी है, इसको आप ए वन नाम दे सकते हैं या फिर आप इस तरह भी इसको लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर ब्रैकेट में लिख कर दिखाया है। probability हम फाइंड कर रहे हैं किस चीज़ के, driver is 18 to 29 years, यानी कि 18 साल से 29 साल के जो ड्राइवर्स हैं और जिन्होंने एग्जैक्टली 3 एक्सीडेंट किए हैं, तो उसकी हमने लिखी है probability. तो सबसे पहले ऊपर कितना लिखना है, 61 और अपॉन में 2000। अब इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करने पर हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, 0.03505। तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई है। देखिए इसके इक्व-, किसके इक्वल हो जाएगा ये, वैसे 0.031 के इक्वल हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हमें सेकंड probability फाइंड करनी है, being 30 to 50 years of age having one और more accident in a year. तो यहाँ पर देखिए हमें क्या फाइंड करना है, तीन, तीस साल से 50 साल के जो पर्सन है, ड्राइवर हैं, एक स-, एक बार से ज़्यादा उन्होंने एक्सीडेंट किया, यानी कि अब क्या करेंगे हम, इन तीन, इन सबको ही ऐड कर देंगे।
तो इन सबको ऐड करने पर हमारे पास देखिए क्या रिजल्ट आ जाएगा, वो हमारी probability फाइंड हो जाएगी। तो इनको सिंपली आप ऐड कीजिए। ऐड करने पर देखिए हमारे पास कुछ इस तरह से आ जाएगा, 125 प्लस 60 प्लस 22 प्लस 18। तो देखिए 125 प्लस 60 प्लस 22 प्लस 18, इनको हमने ऐड किया तो हमारे पास रिजल्ट आ गया 225। तो देखिए यहाँ पर जो हमने ज़ीरो क्यों नहीं लिया, तो इसने कहा था वन और मोर देन वन, तो वन एक्सीडेंट, देखिए वन एक्सीडेंट तो हमारे पास यहाँ इसके आगे शुरू हो रहे हैं, तो ज़ीरो एक्सीडेंट है तो इसको लेंगे ही नहीं। तो यहाँ से हम देखेंगे अब, तो यहाँ से देखेंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ गया, 225 टाइम्स आ गया। अब क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, 225 अपॉन में क्या रहेगा, टोटल ड्राइवर। टोटल ड्राइवर हमारे पास कितने हैं, 2000 है, तो इसको डिवाइड कर दीजिए, हमारे पास वैल्यू आ गई 0.1125, यानी कि इसकी एग्जैक्टली वैल्यू क्या हो जाएगी, 0.113। तो हमने इसकी राउंड फिगर कर दिया इस तरह से। अब हमारे पास नेक्स्ट केस देखिए क्या है, having no accident in one year, एक बार भी एक्सीडेंट नहीं हुआ। तो एक बार भी एक्सीडेंट ना होने का मतलब हम कौन सी एज लेंगे, तो इस एज पे आ जाएंगे। देखिए इसने एज हमें बताई नहीं है कि कौन सी एज लेनी है, तो हम ये सभी एज ले लेंगे क्योंकि इधर ज़ीरो एक्सीडेंट हुआ है, यानी कि फोर चार सौ चालीस यानी कि four forty plus five hundred five plus three sixty, इन तीनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, 1305। तो ये हमारे पास इसका रिजल्ट आ जाएगा। देखिए इन तीनों को हमने ऐड किया, यानी कि एक बार भी एक्सीडेंट कितनी बार, एक भी, एक बार भी एक्सीडेंट नहीं हुआ, वो कितनी बार है, 1305 टाइम्स है। इसको डिवाइड कर देंगे 2000 से, तो हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी डिवाइड करने पर। तो इस तरह से हमने इसको फाइंड करना है। तो देखिए अब नेक्स्ट example है हमारे पास, example number 9, consider the frequency distribution table 14, example 4 chapter 14। तो ये हमारे पास चैप्टर 14 का है जो मैंने आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। ये टेबल है आपके पास, which gives the weight of 38 students of a class. तो यहाँ पर हमारे पास 38 स्टूडेंट्स का जो है हमें टेबल बताया गया है। अब हमें यहाँ पर देखिए फाइंड क्या करना है। सबसे पहले find the probability that the weight of a student in the class lie in the interval 46 to 50 K G। तो देखिए यहाँ पर 46, इस टेबल में आपको दिख रहा होगा 46 टू 50 केजीज कहाँ पर लिखा गया है। तो देखिए वो ये रहा हमारे पास। तो यहाँ पर हमें बताना है कि ये कितने स्टूडेंट्स होंगे, इनकी probability हमें फाइंड करनी है। तो देखिए इसके सामने जो नंबर है वो हमारे पास इसका रिजल्ट होगा, यानी कि थ्री, थ्री ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो 46 और 50 केजीज के बीच में हैं, यानी कि इन तीन स्टूडेंट्स का वजन, तीन स्टूडेंट्स का वेट हमारे पास इनके बीच में रहेगा।
तो स्टूडेंट्स का वेट हमारे पास इनके बीच में रहेगा। तो अब क्या करेंगे, तो हमारे पास थ्री आ गया, टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास हैं थर्टी एट। तो यहाँ पे क्या करेंगे, थ्री अपॉन थर्टी एट कर देंगे, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम, यानी कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे पास जो है, जो हमारे फेवर में है फोर्टी सिक्स टू फिफ्टी की के जी के बीच में जो है स्टूडेंट वो है थ्री। तो ऊपर हम लिखेंगे थ्री और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल स्टूडेंट। टोटल स्टूडेंट है वो हमारे पास थर्टी एट, तो इन दोनों को हम डिवाइड कर देंगे, यानी कि थर्टी एट से, थर्टी एट से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन नाइन। तो इस तरह से हमने इसकी probability फाइंड की है। नेक्स्ट केस देखिए, give two events in one only having probability zero and the other having probability one. तो यहाँ पर हमें क्या चेक करना है कि ज़ीरो probability और वन probability किन किन की है। तो देखिए यहाँ पर ज़ीरो probability और वन probability हम कैसे लेंगे, थर्टी एट स्टूडेंट्स को हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर मान लीजिए एक example देख लीजिए। अगर for example consider the event that a student weight, अगर मान लीजिए थर्टी किलो का कोई स्टूडेंट है तो वो कितनी बार होगा, उसका इवेंट कितना होगा, ज़ीरो होगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारे पास थर्टी के जी का कोई भी स्टूडेंट नहीं है। अगर उससे कम ले लेते हैं या फिर इससे ज़्यादा ले लेते हैं तो वो हमारे को, हमारे पास जो है probability वो कितनी देगा, ज़ीरो देगा। इसी तरह अब हम लेंगे वन probability कितने स्टूडेंट्स की होगी। तो देखिए यहाँ पर हम क्या लेंगे, thirty, more than thirty K G ले लीजिए, यानी कि हमने क्या किया, इन सभी को हमने ले लिया, यानी कि इन सब का सम कर दिया। तो इन सब का सम कितना होगा, इन सब का सम हमारे पास होगा थर्टी एट, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितने होंगे थर्टी एट। और अपॉन में क्या लेंगे, total number, total number of students कितने हैं थर्टी एट, यानी कि थर्टी एट अपॉन थर्टी एट, तो वो हमारे पास आ जाएगा वन। तो यहाँ पे मैंने क्या लिया है example, देखिए यहाँ पे हमने कोई भी example लेना था जिससे हमारे पास probability एक ज़ीरो आ जाए और एक वन के इक्वल आ जाए। तो हमने क्या किया, हमने जो हमारे पास गिवन इन्फॉर्मेशन थी हमने उसे अलग ले ली इन्फॉर्मेशन। थर्टी वन टू हमारे पास आगे गिवन था सेवेंटी फाइव तक, तो हमने क्या किया, हमने ले लिया थर्टी के जी का स्टूडेंट। तो यहाँ पे थर्टी के जी का कोई स्टूडेंट है ही नहीं, टेबल में कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी गिवन नहीं है, तो probability उसकी क्या रहेगी, ज़ीरो रहेगी। और हमने, और यहाँ पे हमें गिवन क्या है कि वन probability बताए कि किसकी रहेगी, तो हमने क्या किया, इन सब का सम कर दिया जिससे हमारे पास probability वन आ गई। तो देखिए इसी तरह से example नंबर टेन है हमारे पास, fifty seeds were selected at randomly from each of five bag of seed and were kept under standardized condition favorable of favorable to germination after 20 days. The number of seeds which had germinated in each collection were counted and recorded as follow. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या है, सबसे पहले 50 तरह के बीज हैं, यानी कि सीड्स हैं, 50 सीड्स हैं, 5 बैग्स में हम रखे, हमने उसको कंटेन किया हुआ है। और उसके हमने क्या किया, आफ्टर 20 डेज हमने उसको चेक किया, उसके जर्मिनेट, जर्मिनेट चेक किए, और उसको रिकॉर्ड किया और उसको काउंट किया। तो इस तरह से देखिए one first bag, second bag, third bag, fourth bag और फिफ्थ बैग। तो ये फाइव तरह के फाइव बैग्स थे। इनमें जो है हमने बी जो है सीड्स डाले थे। देखिए इस तरह से number of seeds germinated first bag में फोर्टी हुए, इस तरह सेकंड बैग में फोर्टी एट, थर्ड बैग में फोर्टी टू, फोर्थ बैग में थर्टी नाइन, फिफ्थ बैग में फोर्टी वन, इस तरह से जर्मिनेटेड हुए हैं। तो देखिए अब हमें यहाँ पर फाइंड क्या करना है, what is the probability of germination of more than forty seeds in a bag. तो मोर देन फोर्टी हमें बताने हैं कि किन बैग में होंगे, यानी कि मोर देन फोर्टी की हमें वो जो है probability बतानी है। तो मोर देन फोर्टी यानी कि फोर्टी वन, फोर्टी टू इस तरह से हम लेंगे। तो फोर्टी से ज़्यादा देखिए कौन कौन से हैं, फोर्टी से ज़्यादा एक फोर्टी एट है, फोर्टी टू और फोर्टी वन, ये तीन जो है फोर्टी से ज़्यादा है। तो इन तीनों को क्या कर लेंगे, इन तीनों को हम लिख लेंगे, यानी कि नंबर ऑफ बैग क्या आ जाएंगे, यानी कि नंबर ऑफ बैग हमारे पास थ्री हो गए, तीन बैग में देखिए फर्स्ट सेकंड और थर्ड, यानी कि थ्री बैग में हो गए। तो हमने ऊपर लिखा थ्री और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल बैग कितने थे, फाइव थे। तो यहाँ पे अपॉन में लिखा हमने फाइव, यानी कि थ्री अपॉन फाइव। तो इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास probability आ जाएगी जीरो पॉइंट सिक्स। तो इस तरह से देखिए अब हमें क्या फाइंड करना है, forty nine seeds in a bag. तो देखिए forty nine seeds in a bag क्या है, इनमें से कहीं पर फोर्टी नाइन लिखा हुआ है नहीं, इनमें से कहीं भी फोर्टी नाइन नहीं है। तो यहाँ पर probability कितनी हो जाएगी ये बैग की, ज़ीरो, यानी कि कोई भी बैग में फोर्टी नाइन सीड्स नहीं है। तो देखिए इस तरह से हम इसको लिखेंगे, इसकी probability क्या लिखेंगे, नंबर ऑफ बैग्स कितने होंगे, ज़ीरो, जिसमें फोर्टी नाइन जो है सीड्स हैं, और टोटल नंबर है five, total number of bag है हमारे पास फाइव है। तो ज़ीरो अपॉन फाइव क्या रहेगा हमारे पास, डिवाइड करने पर ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर probability क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। इस तरह से देखिए नेक्स्ट क्या है, more than thirty five seeds in a bag. तो मोर देन थर्टी फाइव देखिए क्या है हमारे पास, मोर देन थर्टी फाइव हमारे पास forty, forty eight, forty two, thirty nine, forty one, सभी में more than thirty five seeds है। तो यहाँ पे क्या probability आ जाएगी हमारे पास, वन आ जाएगी। देखिए किस तरह से इन फाइव बैग है हमारे पास, फाइव बैग में more than forty five, thirty five है, तो हमने क्या लिखा, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स हमारे पास फाइव आ गए, यानी कि number of bags in which more than thirty five seeds equal to five, यानी कि ये फाइव बैग्स रहेंगे हमारे पास मोर देन थर्टी फाइव सीड्स के, और टोटल नंबर्स कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ बैग हमारे पास फाइव है, तो इनकी probability क्या हो जाएगी, five upon five equal to क्या होगा, फाइव अपॉन फाइव वन होगा। तो देखिए इस तरह से हमने इसके एग्जाम्पल्स कंप्लीट कर लिए हैं। अब जो है हम sums इसकी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको class9 से रिलेटेड नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।